व्यीकम स्थ्राइब में फिंशिक था वोस्ताइब था ऊप्तीप्टिंफे अंधोनी तो आघकी वीडियो में हम सीखेंगे तर्ममेकनिकल अनालीष इसित्यम तरीकाय Kevin me करते में और आर वसकी को त्यमें की सैंप्टीमाईस करते मिती हैं तो इसे वीडियो में analysis को करने के लिए हमें एक ऐसा component ढूंड़ना होगा जिसमें यह सारी boundary condition लगती है तो जो हमने जो component select किया है that is disc break क्योंकि disc break में हमारी यह सारी boundary condition apply होती है disc break में जब हम break लगाते हैं तो disc pad के compress होनी की वज़ा से वहाँ पर temperature generate होता है और यह जो disc pad है यह हमारी जो rotation होती है डिस्क की यानि टायर की जो rotation होती है या फिर shaft की rotation होती है उसका oppose करते हैं यानि उसको रोकने की कोशिश करते हैं जिसकी वज़े से disc break के अंदर stress और deformation generate हो जाती है तो आज की वीडियो में हम इस analysis को perform करने के लिए एक disc लेंगे तो वो डिस्क मैंने पहले से बनाई हुई है तो हम चलिए हम click कर लेते हैं study state thermal पर तो यहां मैं study state thermal पर click करूंगा click करने के बाद आप यहां से material define कर सकते हैं जो भी material आप चाहें यहां मैं material define इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि मैं सिर्फ आपको सिखाना चाहरा हूं अगर आप चाहें तो आप material define कर सकते हैं अगर आपको material define करना नहीं आता तो उसके लिए description में मैंने एक video का link दे दिया है जहां पर जाकर आप सीख सकते हैं कि एंस में किस तरीके से material को define करते हैं तो चलिए हम geometry को import कर लेते हैं हम राइट क्लिक करेंगे geometry पर जहां भी आपने geometry को save किया है वहां जाकर आप geometry को import कर लेंगे तो यह geometry हमारी import हो चुकी है this break हमारा कुछ इस तरीके का दिखता है यह हमारा इस ब्रेक है तो चलिए इसमें हम boundary condition लगा देते हैं तो हम यहाँ पर study state thermal में जाएंगे यहाँ पर insert करेंगे इंसर्ट करने के बाद हम यहाँ पर temperature लगा देंगे तो जो temperature हमारा generate होता है वह हमारी इस वाली temperature अप्लाई होता है या फिर temperature generate होता है जब हम डिस पैट को प्रेस करते हैं तो यहाँ पर हम अप्लाई पर क्लिक कर देंगे दैन आप temperature आप यहाँ से दे सकते हैं जो कि अभी 22 लगा हुआ है आप इसको बढ़ा सकते हैं यहाँ पर temperature 100 degrees का apply कर रहा है तो यह temperature यहाँ पर लग चुका है यह temperature अप्लाई करने के बाद आप यहाँ पर insert पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जाएंगे convection पर तो convection पर जाने के बाद हम वह एरिया सेलेक्ट करेंगे जो कि हमारी heat को dissipate करेगा तो एक तो यह एरिया है जो heat dissipate करेगा दैन इसके पीछे की साइड वाला तो यह वह एरिया है जहां से हमारी heat का dissipation होगा इसके बाद आप यहाँ पर film coefficient सेलेक्ट करेंगे अब आपको पता होगा कि जब डिस्क रोटेट होती है तो तो जो heat dissipation होता है वह हमारा एयर में होता है तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहां एक छोटी सी एरो आपको दिखेगी इस एरो पर आप क्लिक करेंगे तो यहां पर इंपोर्ट का ओप्शन आ जाएगा इंपोर्ट टैंप्रेचर यहां क्लिक किजएगा यहां क्लिक करने के बाद आपको यहां पर स्टेंडर्ड एयर दिख जाएगी यहां पर आप क्लिक करेंगे और करेंगे को आप हीट यहां पर इंसेटी करेंगे टेंप्रेशर टैंपरेचर कर लेंगे इसके बार पूम करने के बाद आप संब करने इसे को मैंशिंग की है और उसके बाद उसको स्वालिशन की करेंगे आप चाहें to पहले मैशिग भी कर सकते हैं रैट कि Character करे लिक के पाद यहां पर आपको बहुत सारे अप्षिंग दिख जाएंगे यहां परrement करने के यहांप जाकर आप मैशिंग को इंप्रूफ कर सकते हैं आप यहांileen को nell pas know्रेश्था तरक एक बिद्गण है जिससे कि आपको रिजाट थोड़ी से और अच्छे से आइसके यह result है जो temperature है वो हमारा outer area पर जादा होगा क्योंकि यहीं से हमारा temperature generate हो रहा है that हमारा convection की वज़े से temperature यहां धीरे-धीरे कम होता चले जाएगा क्योंकि यह heat को dissipate करेगा और यहां पर हमारा temperature सबसे कम होगा तो यह है हमारे temperature के result अब हम इसको यहां से close कर देंगे close करने के बाद आपका यह solution complete हो चुका है then आप static stack layer पर जाएंगे आपको क्या करना है static stack layer पर आपको अपना left click दबा कर रखना है then आप यहां से उपर से नीचे तक लेकर आएंगे इसको solution तक solution पर लाने के बाद आप यहां से जो left click था उसको छोड़ देंगे तो यहां पर आपके सारे result यहां पर इंपोर्ट हो जाएंगे यानि जो भी temperature की result आपने हाँ पर solve किये हैं वह यहां पर इंपोर्ट हो जाएंगे तो इसके बाद आप यहां पर setup डबल क्लिक करेंगे setup डबल क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का user interface आ जाएगा यानि जो आपने पहले analysis perform किया था वह भी यहां पर आ जाएगा information tree में और इसके अलावा जो जो static structure आपने इंपोर्ट किया है वह भी यहां पर आ जाएगा then static structure में आपका एक option और extra आ जाता है जो कि है यहां पर imported load यानि वह चीज जो आपने पिछले analysis में solve की है वह यहां पर आप इंपोर्ट कर सकते हैं तो आपको simply यहां पर right click करना होगा और आप import load पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपके result है वह यहां पर शो हो जाएंगे जो आपने इंपोर्ट किया है आप इंपोर्ट पर क्लिक करेंगे तो आप इससे यहां से एक्सेंट कर लीजेगा यह है इंपोर्टेट बॉडी टेंपरेचर क्योंकि हमने आप ठर्मल अनाल्सिस प्रोफॉर्म किया था और रिजल्ट भी हमारे ठर्मल अनाल्सिस के ही आएंगे तो यहां पर इसी लिए बॉडी टेंपरेचर दिखाया गया है तो जैसे आप इस प इस प्रेशनल वैलोसिटी है वह लगाएंगे इसके बाद फिक्स अपोर्ट लगाएंगे दैन हम प्रेशर लगाएंगे जो कि डिस्पैट यहां पर अपलाई करते हैं इस रैड वाले एरिया पर तो चलिए वन बाइवन करकर हम वो सारी बांडरी कंडिशन यहां पर लगा बैन जब आप यह सारे के सारे होलस तरय हैं ़ोप जैसे क्लिलेक्यान रहेंगे। यहां पर रपलाई पर संपया लगा थिया पर लगा दयाओ हैं यहां यहां पर अगोंनी इसेटर हें नहीं में चलिक्रचश करकैंद सब्सक्रुदों 100 तो प्रेशर पर क्लिक करने के बाद मैं यह वाला फेस्ट कर लूँगा और अपलाई पर क्लिक कर दूँगा तो यहां पर मेरा प्रेशर लग चुका है वैल्यू यहां पर दूँगा फॉर एक्जमपल 0.5 यह 0.5 मेगा पासकल का प्रेशर इस साइट से लग रहा होगा और इ तो मेगनिटूड है उसको मैं वापस से फीट कर दूँगा 0.5 एंटर कर दूँगा तो अब आप देखेंगे कि आपके दो प्रेशर लग चुके हैं अगर मैं स्टेटिक स्टेक्शर पर क्लिक करूं तो यहां आप देख पाएंगे कि आपके दो प्रेशर लग चुके हैं कसरी एक इस साइडेक लगा होला जो एंदर की साइडेकों और यहां और सी जो है जो यहां पर दिखा भी रहाऊ होगा यह आपके कशार हां यहां और प्रेशर ऍटेक्स mor um अगें right click करेंगे शेंग जाये हम यहां पर rotational वैलिउ सिटी लगा देंगे rotational वैलिस शीटी पर click करने बाद आप यहां पर all body select already हो रखा है आप चाहिए तो select करने के बाद अगें apply पर click कर सकते हैं आपकी पूरी body select हो जाएगी देप यहां पर magnitude पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आप magnitude दे देंगे यहां पर मैंने रेंडमली 100 पर सेकंड दिया हुआ है आप चाहे तो अपने अक्वाडिंग आप calculate करकर भी reading दे सकते हैं यहां पर आपको access करनी होगी कि इसकी rotational access क्या है आप इस पर क्लिक किजेगा दैन आप इस वाले face पर क्लिक किजेगा और apply कर दीजेगा वह automatically rotation ले लेगा जैसे कि आप यहां पर देख पार होंगे जो rotation है that is anti clockwise अगर आप चाहते हैं कि rotation clockwise हो जाए तो आपको हम यहां पर solution में total deformation और stress देखना चाहते हैं तो आप solution पर क्लिक किजेगा insert में जाएगा और deformation में आपको total सेलेक्ट कर लीजेगा तो यहां total deformation insert हो जाएगी दैन अगें insert stress में जाएगा stress में जाने के बाद equivalent warmness stress पर क्लिक कर दीजेगा तो यह भी insert हो जाएगी अब अगें हमें यहां पर solution पर right click करना है और solve पर क्लिक करना है solution complete होने के बाद आप total deformation पर क्लिक किजेगा तो यह आपके deformation के result है यह वो result है जब आपने temperature भी लगाया हुआ है side by side pressure और rotational velocity तीनों condition लगाई हुई है तो तब यह deformation के result है इसके अलावा आप stress के result भी देख सकते हैं कि कहां पर stress जादा होंगी आप देख पा रहे होंगे कि यहां पर आपकी stress जादा है और इसी तरीके से deformation में भी आप देख पा रहे होंगे कि deformation आपकी इन एरियास पे जादा किस texture है यानि यहां पर आपने temperature लगाया है और यहां पर आपने बागी की boundary condition लगाई है like pressure and rotational velocity तो चलिए अब हम इसकी topology optimize करकर देख लेते हैं कि यह दोनों boundary condition लगाने के बाद ऐसा concern material है जो कि हमारे पूरे analysis में participate नहीं करेगा तो हम topology optimization में जाएंगे और यहां पर click करके रखेंगे left click left click और उसके बाद हम यहां पर उपर से नीचे की तरफ इसको move करेंगे और solution पर जाकर इसको छोड़ देंगे तो जैसे ही हम यह करेंगे तो हमारा यहां पर यह पूरा का पूरा component पर यह आपने पहले ही solve किया हुआ था बट आपको यहां पर एक बार इसको solve करना होता है देन अगेन आप वापस से right click करेंगे और update पर click करेंगे यहां पर solution done हो चुका है जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे देन इसके बाद आप यहां पर right click करेंगे और update पर click करेंगे यहां पर done हो चुका है डैन आप double क्लिक करेंगे setup पर तो यह आप देख पा रहे होंगे कि आपके सारे के सारे analysis हो चुक है यह आपका information tree है जिसमें आपके सारे के सारे analysis यहाँ पर coupled हो चुके हैं पहले आपने study state thermal किया है दैन आपने static और उसके बाद आप यह टॉप लोजी ऑप्टिमाइजेशन तो चलिए इसके बाद आप यहां से टॉप लोजी को अप्टिमाइज करके देख सकते हैं आपको यहां पर रिस्पॉंस कंस्ट्रेइन में क्लिक करेंगे तो यहां से आप अपना प्रसेंटेज रिटेंज जो रहा हूं ताकि आप थोड़ा अच्छे से देख पाएं जब आप टॉप लजी ऑप्टिमाइशन को करते हैं तो यहां से वह सारा में रिमूव हो चुका है जो कि आपके नहीं कर रहा होगा यानि इस पर कोई भी स्ट्रेस या स्ट्रेंट नहीं हो रहे होंगी तो आप जब ही डिसिपिशन भी आपका बढ़ जाता है तो यह था आपका एक कपल्ड अनालिसिस किस तरीके से आप करते हैं जब आपके बहुत सारे अनालिसिस कपल्ड हो जिसमें टेंप्रेचर भी लग रहा हो और आपकी स्टैटिक कंडिशन भी लग रही हूं लाइक प्रेशर एंफ है कि आप चाहें तो इस आलिस इसको किसी और कंपोनेट पर भी ड्राइkर सकते हैं और और देख सकते हैं कि वह अप्रियो किस तरीके से शोकता है और कहां से आप माश्ञा से अव야 40 कर सकते हैं तो आई होब कि आपको उंड्स होता है उसको इसमीश्します कि अवी ते시के लिए ही प्रवाइ प्रेट करएं थैंक प्रेंग तक रो और था थैंक प्रवाइस पर प्रवाइस्ट्टे बड़िए